नमस्कार, स्वागत है आपका आपके अपने संस्थान TargetOn में। आ जाइए सब लोग, आपको पता है कि हम लोग एक सीरीज लेकर चल रहे हैं, सारे जीएस की सीरीज है। उस जीएस की सीरीज में आपके सामने हिस्ट्री, साइंस और polity चल रहा है। अभी तक हम लोगों ने क्रम से सिलेबस के अकॉर्डिंग सारे प्रैक्टिस के सीरीज को देखा। अब हम लोग क्या करें, अब हम लोग उसी प्रैक्टिस के सीरीज को आपको आगे लेकर चले। हमने पढ़ा था राज्य के नीति निदेशक तत्व, मौलिक कर्तव्य, और उधर पढ़ा था मौलिक अधिकार, नागरिकता, संघ राज्य क्षेत्र और संवैधानिक काल का विकास, अर्थात हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ऑफ इंडिया। ये करते हुए आज जो क्रम है भारत के, जब जब आप किसी भी एग्जाम्स के पैटर्न को देखेंगे या जब जब किसी भी हुए परीक्षा को आप देखेंगे तो भाग पांच एक ऐसा पार्ट है भारतीय संविधान का जो सबसे ज्यादा क्वेश्चन को कवर करता है। भाग पांच सबसे ज्यादा क्वेश्चन को कवर करता है। यहाँ से अगर मैं बात करूं भाग पांच से, इसके पद की, योग्यता की, पुनर्नियुक्ति की, निर्वाचन, निर्वाचक मंडल की, किसकी नियुक्ति कर सकता है, इस प्रकार अर्थात एक महत्वपूर्ण भारत का संवैधानिक पद जो भारत का राष्ट्राध्यक्ष कहलाता है, भारत का प्रथम नागरिक कहलाता है, भारत का राष्ट्रपति। अब इसमें कई खंड में हम पढ़ते हैं। जब हम पढ़ते हैं राष्ट्रपति के बारे में, फिर उपराष्ट्रपति और महान्यायवादी, फिर संसद और मंत्री परिषद पढ़ते हैं। इन सब कालखंड को हम पकड़ते हैं और पढ़ते चले जाते हैं। तो आज हम उसी पर जिक्र करेंगे। आज भारत के राष्ट्रपति का टॉपिक है, हम पीछे से इसको देखते हुए आ रहे हैं। भारत के राष्ट्रपति के टॉपिक में कुछ नए क्वेश्चन यहाँ पर आपके लिए ऐड है। जो आपने पिछला क्रम देखा था उस क्रम के बाद ये कुछ नए क्वेश्चन ऐड हैं। आज आइए क्वेश्चन नंबर वन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन की ओर चलते हैं। निम्नांकित में से कौन सी राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियां हैं? थोड़ा सा इसको बड़ा कर दूं, आपको समझ में आए। क्वेश्चन बड़ा है और इसको हटाया नहीं जा सकता क्योंकि ऐसे ही टफ क्वेश्चन आपको मिलेंगे। निम्नांकित में से कौन सी राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियां हैं? पहला है बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त करना, संसद का अधिवेशन बुलाना, किसी विधेयक को आपत्तियों सहित संसद के पास वापस भेजना, मंत्रिपरिषद के सदस्यों की नियुक्ति करना, राज्यपाल द्वारा भेजे गए विधेयक पर स्वीकृति देना, किसी विधेयक को रोक कर रखना, किसी विषय से संबंधित जानकारी के लिए प्रधानमंत्री से कहना, किसी परामर्श पर मंत्रिपरिषद से पुनर्विचार हेतु कहना। ये सारे पॉइंट दिए हैं, इनमें से आपको केवल वो पॉइंट चेक करने हैं, वो पॉइंट सेलेक्ट करने हैं जो राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्तियां हैं। क्वेश्चन यही है। अब हम इसकी तरफ ध्यान दें। बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त करना राष्ट्रपति की स्वविवेकी शक्ति नहीं होती। ये संवैधानिक परंपरा है, ये संवैधानिक शक्ति है कि राष्ट्रपति देखता है कि मान लीजिए एक जीती हुई पार्टी आई है, एक निर्वाचित पार्टी आई जो जीती हुई पार्टी है, लेकिन इनके यहाँ बहुमत दल का नेता नहीं है। पार्टी बहुत ज्यादा संख्या में जीती थी लेकिन बहुमत दल का नेता नहीं था और दिक्कत हुई। इसके जस्ट बाद सेकंड नंबर पर कोई पार्टी थी, वो जीती और उनके बहुमत दल का नेता ए है। निर्विरोध उन्होंने कहा भैया हमारा सारा बहुमत इन्हीं अपने नेता पर है और हम इन्हें बहुमत दल देते हैं, हमारे बहुमत दल के ये नेता होंगे। ये संवैधानिक परंपरा है, स्वविवेकी परंपरा नहीं है। ये नियम ही है कि भारत का राष्ट्रपति जब जब प्रधानमंत्री नियुक्त करता है विवेक का ध्यान रखता है, परंपराओं को ध्यान में रखते हुए। चलिए भाई, संसद का अधिवेशन बुलाना ये तो संवैधानिक प्रक्रिया है, स्वविवेकी कैसे हो सकता है? अनुच्छेद पचासी कहता है, अनुच्छेद पचासी कहता है राष्ट्रपति जिस स्थान पर उसको उचित लगे, जिस समय वह चाहे, संसद के दोनों सदनों को आहूत कर सकेगा, किंतु ऐसा आहूत करते समय, ऐसा अधिवेशन बुलाते समय राष्ट्रपति इस बात का ख्याल रखेगा कि पिछले अधिवेशन और अब के वर्तमान बुलाए गए अधिवेशन के मध्य छह माह का अंतराल हो, छह माह का अंतराल हो। इसके अतिरिक्त राष्ट्रपति क्या करता है? इसके अतिरिक्त राष्ट्रपति संसद का सत्रावसान करने की भी घोषणा करता है, लोकसभा का विघटन भी करता है। अनुच्छेद पचासी ये कहता है, तो इसका मतलब ये भी क्या है? संवैधानिक प्रक्रिया है। किसी विधेयक को आपत्तियों सहित संसद के पास वापस भेजना, पहले पहले राष्ट्रपति के पास पुनर्विचार की शक्ति नहीं थी, पहले राष्ट्रपति के पास पुनर्विचार की शक्ति नहीं थी। राष्ट्रपति को चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 द्वारा किसी भी विधेयक को पुनर्विचार के लिए, किसी भी विधेयक को आपत्तियों सहित कि भैया इस पर फिर से आप पुनर्विचार करिए, पुनर्विचार के लिए सदन को लौटाने का अधिकार क्या है? उसका स्वविवेकी शक्तियां है।
मंत्रिपरिषद के सदस्यों की नियुक्ति बिल्कुल नहीं, क्योंकि अनुच्छेद 75 कहता है कि राष्ट्रपति द्वारा प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है और प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रीय अनेक मंत्री या मंत्री परिषद की नियुक्ति करता है। तो इसका मतलब राष्ट्रपति स्वविवेक से नहीं कर रहा है, प्रधानमंत्री की सलाह पर कर रहा है और स्वविवेक नहीं है। हालांकि प्रत्येक मंत्री व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी हैं, सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी हैं। व्यक्तिगत उत्तरदायित्वता का मतलब होता है चूंकि ये राष्ट्रपति के समक्ष शपथ लेते हैं, राष्ट्रपति द्वारा इनकी नियुक्ति की जाती है, इसलिए ये मंत्रिपरिषद व्यक्तिगत रूप से राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होते हैं, क्योंकि राष्ट्रपति जब चाहे तब प्रधानमंत्री की सलाह पर किसी भी मंत्री को उसके पद से हटा सकता है। तो ये तो अलग चीजें हैं जो विवेकी हैं, संवैधानिक है, लेकिन स्वविवेकी नहीं। राज्यपाल द्वारा भेजे गए विधेयक पर स्वीकृति देना, जब अनुच्छेद 200 के तहत राष्ट्रपति के पास राज्य विधानमंडल द्वारा पारित कोई विधेयक आता है तो राज्यपाल क्या करता है, सॉरी राज्यपाल के पास जब राज्य विधानमंडल के दोनों सदनों से पारित कोई विधेयक राज्यपाल के पास आता है तो राज्यपाल क्या करता है, या तो अनुमति देगा या अनुमति नहीं देगा, या उसे पुनर्विचार के लिए लौटाएगा अथवा 201 का सहारा लेगा और राष्ट्रपति के लिए इसे सुरक्षित रख लेगा। क्यों रखेगा? क्योंकि संघ सूची का विषय है, इसमें भी राष्ट्रपति का स्वविवेक कार्य नहीं करता। किसी विधेयक को रोकना बिल्कुल रोक कर रख सकता है, स्वविधेयक है, स्वविवेकी विधेयक है, जेबी वीटो का प्रयोग करता है। डाक संशोधन अधिनियम राजीव गांधी के समय राष्ट्रपति महोदय ने सोचा कि अगर मैं इसे पारित कर दूंगा तब होगा क्या, विवाद होगा, राज्य और संघ आपस में लड़ भिड़ेंगे, इसलिए राष्ट्रपति ने स्वविवेक का सहारा लिया और क्या किया, रोक के रख लिया। तो अब क्या था, ये था, सॉरी ये वाला है, ये वाला भी है, ये भी है। किसी विधेयक को रोक कर रखना हमने बताया, रोक कर रखा तो ये है। ये चौथा है, यहां तक मैंने बताया था कि ये नहीं है, ये नहीं है, ये है, ये नहीं, सबका कारण बताया। तो सिक्स नंबर बताया, विधेयक को रोक कर रखा। किसी विषय से संबंधित जानकारी के लिए प्रधानमंत्री से कहना स्वविवेक है, स्वविवेक है। कहता है, भले ही संविधान कहता है, अनुच्छेद अठहत्तर कहता है कि राष्ट्रपति क्या करेगा, राष्ट्रपति राष्ट्रपति जब उसको किसी विषय से संबंधित मामले पर सलाह लेनी होगी, कोई भी राय देखना होगा, कोई सूचना प्राप्त करनी होगी, जब भी राष्ट्रपति को किसी विषय से संबंधित सूचना कहिए, क्योंकि राय सलाह लेने के लिए तो सीजेआई है, सीजेआई है, सुप्रीम कोर्ट है। जब जब राष्ट्रपति को मंत्रिपरिषद से संबंधित, मंत्री विभाग के कार्यों से संबंधित या विधायिका के कार्यों से संबंधित कोई जानकारी लेनी होगी, तब तब राष्ट्रपति क्या करेगा? तब तब राष्ट्रपति भारत के प्रधानमंत्री से किसी भी चीज की सूचना लेगा। अनुच्छेद अठहत्तर, अनुच्छेद अठहत्तर सेवेंटी एट, ये क्या है? ये राष्ट्रपति की स्वविवेकी है, खुद से सूचना ले ले रहा है, मांग ले रहा है कि भैया ये बताइए संसद में ऐसा ऐसा क्या कार्य हो रहा है, मुझे इस बात की सूचना दे दीजिए। इसीलिए मैंने बताया था, आपको पढ़ाया था कि प्रधानमंत्री राष्ट्रपति और मंत्रिपरिषद के बीच सेतु अथवा पुल का कार्य करता है। एक माध्यम होता है उनकी सूचना यहाँ तक और उनका दिया गया निर्देश वहां तक पहुंचाना। किसी परामर्श पर मंत्रिपरिषद से पुनर्विचार हेतु कहना, वही चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर, आपत्ति जताना, संसद के पास भेजना कि इस पर पुनर्विचार करके इसको देखकर हमें बताएं, ये सारा क्या है? ये राष्ट्रपति का स्वविवेक है। इसका मतलब तीन, छः, सात और आठ। निम्नलिखित में से किनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या कह रहा है? निम्नलिखित में से किनकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? कहा गया वित्त आयोग के अध्यक्ष, योजना आयोग के अध्यक्ष, संघ राज्य क्षेत्र का मुख्यमंत्री। वित्त आयोग का अध्यक्ष, योजना आयोग का अध्यक्ष, संघ राज्य क्षेत्र का मुख्यमंत्री। चलिए भैया देखा जाए। वित्त आयोग अनुच्छेद 280, राष्ट्रपति प्रत्येक पांच वर्ष पर, प्रत्येक पांच वर्ष पर भारत के वित्त आयोग का गठन करेगा और इनके अध्यक्ष की नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी? भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाएगी। ये कैसा पद है? वित्त आयोग 280 में दिया गया है, इसलिए ये संवैधानिक पद है, संवैधानिक पद है क्योंकि भारत के संविधान में इसका वर्णन किया गया है। योजना आयोग का अध्यक्ष ये वैधानिक पद है। एक पद होता है प्रधानमंत्री, प्राइम मिनिस्टर। प्राइम मिनिस्टर होने के नाते प्रधानमंत्री योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष स्वतः हो जाता है, इसके लिए किसी को इसकी नियुक्ति करने की आवश्यकता नहीं पड़ती। अनुच्छेद एक सौ चौसठ एक की ओर जाइए, जब कहा जाता है कि राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा, कहा जाता है राज्यों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति भारत का राज्यपाल यानी राज्य का राज्यपाल करता है। प्रत्येक राज्यपाल, प्रत्येक राज्य का राज्यपाल अपने राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है, किंतु संघ राज्य क्षेत्र के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा होता है। ये वो क्षेत्र होते हैं जो एकदम बीहड़, जिसको शब्द बोलूं मैं, या बोलूं बंजर, जहां विकास नहीं है, जहां आर्थिक संसाधन, जलवायु, उत्पादन ये सब नहीं है, इन सब जैसे क्षेत्रों को संघ राज्य क्षेत्र कहा जाता है, क्योंकि उनका गवर्न, उनको गवर्न डायरेक्ट सेंट्रल करता है, संघ द्वारा किया जाता है, इसलिए इसे संघ शासित प्रदेश अथवा संघ राज्य क्षेत्र कहते हैं। तो इनके और वित्त आयोग यानी एक और तीन की नियुक्ति किसके द्वारा है? भारत के राष्ट्रपति द्वारा है। जब केंद्रीय मंत्रिमंडल ने वर्ष 2022 में चुनावी सुधारों पर अध्यादेश में बिना किसी बदलाव के उसे राष्ट्रपति को वापस भेजा, केंद्रीय मंत्रिमंडल यानी संसद ने 2022 में क्या किया? चुनावी सुधार पर एक अध्यादेश पारित हुआ। अब क्रिमिनल अथवा जिन्होंने सात वर्ष या ज्यादा वर्ष की जेल काटी वो सब क्या करे, दो वर्ष से ज्यादा की जेल काटी है वो रिकॉर्ड बताएं अपना, किसके आधार पर वो जेल गए थे, क्या क्राइम उनके साथ है, ठीक। तो इन सब पर जब सुधारों पर चर्चा हुई, अध्यादेश में बिना किसी बदलाव के उसे राष्ट्रपति को वापस भेजा, तब राष्ट्रपति ने भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत उसे अपनी सहमति दी? सवाल सिंपल सा है, किस अनुच्छेद के तहत उसे अपनी सहमति दी, ये सवाल पूछा गया है। तो भैया बात क्या था, कहा गया जब सदन सत्र में नहीं होगा, जब सदन सत्र में नहीं है, कौन सदन? दोनों सदन। जब संसद का दोनों सदन सत्र में नहीं अथवा संसद का कोई एक सदन सत्र में नहीं है, तब राष्ट्रपति ऐसी स्थिति में अध्यादेश या ऑर्डिनेंस जारी करता है जब उसको लगता है विषम परिस्थिति बन गई है, संविधान में तत्काल निर्णय लेने की आवश्यकता है, तब राष्ट्रपति क्या करता है? तब राष्ट्रपति तत्काल अध्यादेश लागू करता है और उसी अध्यादेश के जरिए वो कोई कानून बना देता है। तो यहाँ क्या किया था राष्ट्रपति महोदय ने? अनुच्छेद 123 के तहत के तहत अपनी सहमति दी थी। क्यों? क्योंकि वही राष्ट्रपति कोई भी कार्य करेगा, अनुच्छेद तिरपन ने कहा है संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्ति राष्ट्रपति में समाहित है, किंतु जब जब वह इसका प्रयोग करेगा मंत्रिपरिषद की सलाह से करेगा, अर्थात तिरपन को पढ़ने के लिए चौहत्तर का सहारा लेना पड़ेगा। तो यहाँ मंत्रिपरिषद नहीं थी, राष्ट्रपति सहमति कैसे देता? तब राष्ट्रपति ने ऑर्डिनेंस या अध्यादेश का सहारा लिया। निम्न में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? निम्न में से भारत का राष्ट्रपति किसकी नियुक्ति नहीं करता है? अनुच्छेद छाछठ कहता है, उपराष्ट्रपति की नियुक्ति कैसे की जाएगी? संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे। संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा, निर्वाचित नहीं आप कहेंगे, संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा राष्ट्रपति की, उपराष्ट्रपति की नियुक्ति की जाती है एकल संक्रमणीय मत प्रणाली द्वारा, आनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली द्वारा, अप्रत्यक्ष मत द्वारा। अप्रत्यक्ष मत द्वारा संसद के दोनों सदनों के सदस्यों द्वारा उपराष्ट्रपति की नियुक्ति की जाती है अनुच्छेद साठ में, 66 में। अब आ जाइए प्रधानमंत्री, आपको पता है अनुच्छेद 75 खंड एक, अनुच्छेद 75 खंड एक, प्रधानमंत्री यानी प्राइम मिनिस्टर की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है यानी प्रेसिडेंट करता है। बहुमत दल के नेता को प्रधानमंत्री नियुक्त करता है और प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी करता है। प्रधानमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति भी करता है। अनुच्छेद 155 प्रत्येक राज्य के राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है, इसलिए राज्यपाल के लिए शब्द आता है कि यह राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत अपना पद धारण करते हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त की ओर आइए, मुख्य निर्वाचन आयुक्त की बात करें तो मुख्य निर्वाचन आयुक्त 324 खंड 2, 324 खंड 2 कहता है निर्वाचन आयोग का जो अध्यक्ष होगा उसकी नियुक्ति किसके द्वारा की जाएगी? राष्ट्रपति के द्वारा की जाएगी, जिसे मुख्य निर्वाचन आयुक्त कहा जाएगा। तो तीन पद आपके सामने ऐसे हैं बी सी डी, जिनकी नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। एकमात्र पद ऐसा है उपराष्ट्रपति, जिसके लिए आपको पता है कि उपराष्ट्रपति संसद के दोनों सदनों के द्वारा चयनित होता है, यहाँ राष्ट्रपति की आवश्यकता नहीं होती। प्रक्रिया मैंने बता ही दी है, अप्रत्यक्ष प्रणाली होगा, अनुपातिक प्रतिनिधित्व होगा, एकल संक्रमणीय मत प्रणाली होगा। क्लियर है? क्वेश्चन फिफ्थ की ओर जाइए। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की शक्ति प्रदान करता है? सुप्रीम कोर्ट को परामर्श देने की शक्ति भारत के राष्ट्रपति से क्या कहा गया? कहा गया भैया राष्ट्रपति को उच्चतम न्यायालय से परामर्श लेना होगा। किस शक्ति के तहत, किस अनुच्छेद के तहत? किसकी बात करता है? परामर्श की। क्या कह रहा है? कह रहा है 129 सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेखीय न्यायालय है। अभिलेखी न्यायालय हमने पढ़ाया है। सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेखी न्यायालय है, हमने पढ़ाया है।
सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेखी न्यायालय, इसका मतलब अभिलेखी न्यायालय वह न्यायालय होता है जो अपने द्वारा दिए गए निर्णय का साक्ष्य और रिकॉर्ड रखता है, जो उसके अधीन न्यायालयों के लिए अनुकरणीय और मान्य हो जाते हैं। ऐसा न्यायालय कैसा न्यायालय कहलाता है? अभिलेखी न्यायालय कहलाता है। अनुच्छेद 132 कहता है कि चलिए भैया, एक सौ उनतीस कहता है सुप्रीम कोर्ट एक अभिलेखी न्यायालय है, 132 कहता है इसके अतिरिक्त अनुच्छेद 132 कहता है सुप्रीम कोर्ट एक अपीली न्यायालय है। सिविल अपील, दांडिक अपील सारा आप करते हैं, इसलिए सुप्रीम कोर्ट क्या है? एक अपीलीय न्यायालय है। अनुच्छेद एक कहता है कि जब राष्ट्रपति को समझ में आए कि कोई विषय ऐसा है, कोई विषय ऐसा है जिसमें विधि और तथ्य के सारभूत प्रश्न समाहित है, कोई विषय है जिसमें विधि और तथ्य के सारभूत विषय पर समाहित है, तब राष्ट्रपति क्या करता है? तब राष्ट्रपति ऐसे विषय पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेता है। आप भी जानते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय परामर्श देने के लिए बाध्य नहीं है। सर्वोच्च न्यायालय परामर्श देने के लिए बाध्य नहीं है और सर्वोच्च न्यायालय द्वारा दिया गया सलाह मानने को राष्ट्रपति भी बाध्य नहीं है। इसके अतिरिक्त सवाल ये कि क्या वास्तव में प्रत्येक विषय पर सर्वोच्च न्यायालय राय देने को बाध्य नहीं है? कहा गया जो विषय 26 जनवरी 1950 के पहले यानी संविधान लागू होने के पहले विषय थे, उन विषयों पर राष्ट्रपति को परामर्श देने के लिए सर्वोच्च न्यायालय बाध्य है, लेकिन बाद के किसी भी विषय पर वो माने या ना माने बाध्यता नहीं है। लेकिन होता क्या है, नियम नैतिकता को बनाए रखने के लिए दोनों एक दूसरे का सम्मान करते हैं। बत्तीस मुझे बताने की जरूरत नहीं है, भाग तीन में है। ये रीट जारी करता है पांच प्रकार की, अर्थात संवैधानिक उपचारों का अधिकार है, जिसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा है। ये वो है, ये वो है, अर्थात संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहलाता है। भारत के राष्ट्रपति को यह अधिकार नहीं प्राप्त है कि वह क्षमादान करे, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाए, आपातकाल की घोषणा करे, अध्यादेश जारी करे। इनमें से क्या है जो भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं किया जा सकता? तो आपको याद हो अनुच्छेद बहत्तर कहता है भारत के राष्ट्रपति को किसी भी व्यक्ति को जिसने सैन्य विधि के विरुद्ध अपराध किया हो, संघीय विधि के विरुद्ध अपराध किया अथवा जिसे मृत्यु दंड दिया गया हो, उसके लिए क्षमादान, परिहार, लघुकरण, दंडा, दंडादेश, अविलंबन, प्रतिहार, ये सब क्या है? ये क्षमादान का स्वरूप है। राष्ट्रपति के पास अधिकार है कि राष्ट्रपति इसका प्रयोग करके उसके क्षमादान को किसी भी स्वरूप में या तो क्षमादान करेगा, पूर्णतः माफ कर देगा, परिवर्तित कर देगा, कम कर देगा, बढ़ा देगा, स्वरूप बदल देगा, ये सब पढ़ाया है बहत्तर में। तो ये राष्ट्रपति का अधिकार है। सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को हटाने का अगर अधिकार किसी के पास है, एक सौ चौबीस चार कहता है। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपने पद पर छह वर्ष और पैंसठ वर्ष रहेगा। अगर वह छह वर्ष और पैंसठ वर्ष के पहले भी चाहे तो स्वेच्छा से त्याग पत्र दे दे, लेकिन अगर वो त्याग पत्र नहीं देता तब तब भैया एक सौ चौबीस चार की प्रक्रिया आएगी। एक सौ चौबीस चार की प्रक्रिया कहती है हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट को उसके पद से हटाने के लिए संसद के किसी भी सदन में प्रस्ताव लाया जा सकता है। संसद के किसी भी सदन में प्रस्ताव लाया जा सकता है, चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा। लेकिन अगर लोकसभा से लाया जा रहा है तो सौ सदस्यों द्वारा प्रमाणित हो और राज्यसभा से लाया जा रहा है तो पचास सदस्यों द्वारा प्रमाणित हो। ऐसा किसी भी सदन में लाया जाएगा प्रस्ताव और ऐसे प्रस्ताव को दोनों सदनों से दो तिहाई बहुमत से पारित होना होगा। उसके बाद सर्वोच्च न्यायालय या उच्च न्यायालय का न्यायाधीश हट जाएगा। तो ये राष्ट्रपति को अधिकार नहीं है, तो यहाँ राष्ट्रपति की नीड नहीं है, यहाँ राष्ट्रपति की नीड नहीं है। आपातकाल की उद्घोषणा अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन क्या कहता है? भारत के राष्ट्रपति को अगर समाधान हो जाए कि संपूर्ण भारत में या भारत के किसी राज्य क्षेत्र में सुरक्षा खतरे में है तो क्या करेगा? सशस्त्र विद्रोह, युद्ध, बाह्य आक्रमण या आंतरिक अशांति के आधार पर क्या कर देगा? इमरजेंसी घोषित कर देगा। किसका अधिकार है? राष्ट्रपति का अधिकार है। अनुच्छेद 123 अभी अभी पढ़े थे, भारत के राष्ट्रपति द्वारा आदेशित है। तो बचा कौन सा? बी ऑप्शन सही है कि यहाँ राष्ट्रपति की आवश्यकता नहीं है, ये संसद की अपनी शक्ति है, राष्ट्रपति की क्षमा आदि की शक्ति। एक विधायी शक्ति है, न्यायिक शक्ति है, कार्यपालिकी शक्ति है, इनमें से कोई नहीं है। अब बताइए, विधायी शक्ति है, न्यायिक शक्ति है, कार्यपालिकी शक्ति है अथवा इनमें से कोई नहीं है। कहा गया, कहा गया भारत के राष्ट्रपति की क्षमादान की शक्ति न्यायिक शक्ति है। भारत का राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय, भारत का राष्ट्रपति सर्वोच्च न्यायालय के आदेशों के तहत, मान लीजिए किसी व्यक्ति को, जिस भी व्यक्ति को मृत्युदंड दिया गया है, सैन्य विधि द्वारा दंडित है अथवा ऐसा व्यक्ति संघीय विधि का उल्लंघन किया है, अर्थात संघीय सरकार द्वारा दंडनीय है, मृत्युदंड से दंडनीय है, संघीय विधि द्वारा दंडनीय है, सैन्य न्यायालय द्वारा दंडनीय है, ऐसे व्यक्ति के लिए राष्ट्रपति क्या करता है? अनुच्छेद बहत्तर के तहत क्षमादान की शक्ति का प्रयोग करता है। राष्ट्रपति के क्षमादान की शक्ति क्या स्वविवेकी है? बिल्कुल नहीं है। मंत्रिपरिषद की सलाह पर राष्ट्रपति किसी भी व्यक्ति को क्षमादान देता है। जब जब शब्द आए स्वविवेकी तो याद रखिएगा एक दो जगह है, बाकी राष्ट्रपति के पास स्वविवेकी अधिकार नहीं है, क्योंकि तिरपन ने पहले कह दिया है राष्ट्रपति अपने सभी कार्यपालक शक्तियों का प्रयोग, राष्ट्रपति कार्यपालक प्रमुख है ही, इसके अलावा विधायी तो न्यायपालिका तो नहीं है, सारे कार्यपालक शक्ति का प्रयोग मंत्रिपरिषद की सलाह से करेगा, इसने पहले कह दिया है। तो इतना आप अपने जहन में बैठा के रखिएगा कि क्या हो सकता है। परिहार, लघुकरण, क्षमादान, परिहार, लघुकरण, क्षमादान, प्रविलंबन, ये सारी पांचों प्रकार की इसकी शक्तियों की बात की गई है। दंडादेश ये जारी करता है, ये जारी करता है, पांच प्रकार के ये जारी करता है। अर्थात शर्त क्या है भैया, व्यक्ति है जिसे मृत्युदंड दिया गया हो, सैन्य न्यायालय द्वारा दंडित हो, संघीय विधि का अपराध किया हो। राज्यपाल के पास यही दो नहीं है, बाकी राज्यपाल भी अपनी शक्तियों का प्रयोग करता है, राज्यपाल भी अपनी शक्तियों का प्रयोग करता है। बस इतना याद रखिएगा, मंत्रिपरिषद की सिफारिश पर भले ही न्यायिक शक्ति है, लेकिन राष्ट्रपति के द्वारा दिया गया निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के निर्णय को परिवर्तित नहीं करता, क्योंकि आपको पता होगा सर्वोच्च न्यायालय निर्णय देता है तो कलम का प्रयोग करता है। राष्ट्रपति के पास ऐसी कोई अधिकारिता नहीं है कि वह कलम का प्रयोग करे, वो मौखिक मंत्रिपरिषद द्वारा दिए गए परामर्श को सुनता है और उसी के आधार पर मौखिक याचिका को कार्यवाहित करता है। निम्नांकित में से किस प्रकार के प्राधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त है?
बहुत ही शानदार क्वेश्चन मैं कहूंगी इसको, इसको अगर मैं कहूं तो बहुत ही अच्छा और बहुत ही शानदार क्वेश्चन होगा। चलिए भैया, वास्तविक और लोकप्रिय शासक होता है प्रधानमंत्री। भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ऐसा राष्ट्रपति राष्ट्राध्यक्ष होगा और ऐसा राष्ट्रपति ऐसा राष्ट्रपति राष्ट्राध्यक्ष होगा। इसके अतिरिक्त ऐसा राष्ट्रपति कार्यपालिका प्रमुख होगा, संवैधानिक प्रमुख होगा। लेकिन ऐसा राष्ट्रपति वास्तविक शासक नहीं होगा। वास्तविक और लोकप्रिय शासक एक ही है भारत में, जो सरकार का प्रमुख है वो क्या कहलाता है? प्रधानमंत्री कहलाता है। औपचारिक, इंस्टीट्यूलर और विधिक, बिल्कुल डिज्यूरी इसके लिए शब्द आया है, डी फैक्टो शब्द आया है पीएम के लिए। डिज्यूरी मतलब संवैधानिक प्रमुख है, ये भारत सरकार सारे कार्य इनके नाम पर करता है, इसलिए औपचारिकता रूप, औपचारिकता बस संविधान की सारी शक्तियां इसमें समाहित है, किंतु वास्तविक प्रयोग संविधान का मंत्रिपरिषद करता है। राजनीतिक और नाम मात्र का शासक, राजनीतिक पद नहीं होता, ये संवैधानिक पद होता है, इसलिए राजनीतिक पद नहीं। क्यों? क्योंकि हम आप डायरेक्ट नहीं चुनते, और ये अपने शासन काल में, राष्ट्रपति अपने शासन काल में कोई भी साक्षात्कार नहीं देता, प्रत्यक्ष आकर कार्य नहीं करता, क्यों? क्योंकि ये संवैधानिक प्रमुख है, संविधान का गार्जियन कहलाता है, इसलिए राजनीतिक और नाम मात्र नहीं होगा। होगा क्या? संवैधानिक और नाम मात्र का शासक, इसलिए ऑप्शन सही हो जाएगा दो और चार। जब जब अनुच्छेद बावन पढ़ेंगे, तिरपन पढ़ेंगे तो इस बात को जरूर ध्यान में रखेंगे। राष्ट्रपति नाम मात्र का शासक है, वास्तविक शासक नहीं, औपचारिक शासक है, राजनीतिक पद नहीं है, संवैधानिक प्रमुख है। भारत के चौथे राष्ट्रपति कौन थे? भारत के चौथे राष्ट्रपति की बात करें तो कौन थे? आप सबको पता है, एस राधाकृष्णन बहुत अच्छे विचारक थे, दूसरे राष्ट्रपति थे। भारत के दूसरे राष्ट्रपति थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। तीसरे राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। कैसे थे ये? तीसरे राष्ट्रपति थे। दूसरे यानी सेकंड नंबर पे। थर्ड नंबर के राष्ट्रपति थे, पूछा मैंने है चौथा, अब आपके पास ऑप्शन डी और ये बचा है ए, तो याद रखिएगा ये फिफ्थ नंबर पे है।
पांचवें नंबर पे बचे श्री वीवी गिरी। ये है आपका ऑप्शन जो चौथे नंबर के राष्ट्रपति हैं। पहले राष्ट्रपति को मुझे नहीं लगता बताने की जरूरत जरूरत होगी। निर्विरोध चुने जाने वाले संविधान सभा के अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, संचालन समिति और नियम समिति के अध्यक्ष, संचालन समिति और नियम समिति के अध्यक्ष। भारतीय संविधान के अनुसार भारत के राष्ट्रपति का यह कर्तव्य है कि वे, भारत के राष्ट्रपति का यह कर्तव्य है कि वे निम्नलिखित में से किसको संसद के पटल पर रखवाए। वित्त आयोग अपना रिपोर्ट किसे देता है, कैग अपना रिपोर्ट किसे देता है, सारे रिपोर्ट याद करिए और याद करके क्या करिए, इसको पढ़िए। संघ वित्त आयोग, संघ वित्त आयोग की सिफारिशों को जब संघ वित्त आयोग बनता है तो संघ वित्त आयोग अपना रिपोर्ट किसको देता है, भारत के राष्ट्रपति को देता है। लोक लेखा समिति 22 सदस्यों की होती है, 15 लोकसभा, 7 राज्यसभा। और ये जो समिति होती है ये लोकसभा अध्यक्ष द्वारा निर्मित होती है, इसलिए लोक लेखा समिति अपना रिपोर्ट, अपना वार्षिक रिपोर्ट या अपना रिपोर्ट किसको देती है, लोकसभा अध्यक्ष को देती है, भारत के राष्ट्रपति को नहीं देती है। नियंत्रक महालेखा परीक्षक कैग है ना, ये किस लिए चुना जाता है, लोक लेखा समिति को सहायता देने के लिए चुना जाता है। और ये क्या करता है, ये अपना रिपोर्ट राज्य के राज्यपाल को देता है और राष्ट्र के राष्ट्रपति को देता है, राज्य के राज्यपाल को देता है, राष्ट्र के राष्ट्रपति को देता है। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के प्रतिवेदन, भैया राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का प्रतिवेदन अभी अभी पढ़ाया था। भारत के राष्ट्रपति द्वारा इनके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाती है, इनके अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति की जाती है। और वो किसको अपना रिपोर्ट देते हैं, राष्ट्रपति को। राष्ट्रपति ऐसा रिपोर्ट प्रत्येक राज्य के राज्यपाल को भी देता है और संसद को भी देता है। एक तीन और चार, एक तीन और चार। भारत के, भारत में राष्ट्रपति के चुनाव के लिए चुनाव मंडल के सदस्य होते हैं। बहुत पूछा जाता है सवाल, सवाल बहुत पूछा जाता है, इसलिए बहुत ध्यान से बताएंगे आप।
चलिए भाई, अनुच्छेद बावन कहता है, अब समझिए भाग पांच में भारत के राष्ट्रपति के बारे में है। बावन से अठहत्तर तक भारत के राष्ट्रपति और महान्यायवादी संसद की बात करता है। अनुच्छेद बावन कहता है भारत का एक राष्ट्रपति होगा, भारत का एक राष्ट्रपति होगा। बस इतना कहकर भारत का संविधान मौन है। अब आप ढूंढिए, भारत के राष्ट्रपति का पद इंग्लैंड के सम्राट के समान है, अर्थात भारत में राष्ट्रपति का पद कहाँ से लिया गया है? आप कहेंगे ब्रिटेन या इंग्लैंड से लिया गया है। लेकिन राष्ट्रपति पद का नामकरण कहाँ से लिया गया है? अमेरिका के संविधान से लिया गया है, क्योंकि ब्रिटिश जो सम्राट है वो सम्राट है, वंशानुगत है। भारत ने कहा मेरा मेरा जो राष्ट्र होगा वो गणराज्य होगा, और गण के जो लोग होते हैं वो अपना राष्ट्राध्यक्ष बार बार निर्वाचित करके चुनते हैं। वहाँ वंशानुगत आनुवांशिक परंपरा नहीं होती। भारत ने कहा हम पद तो लेंगे ब्रिटेन से, हम पद तो लेंगे ब्रिटेन से, लेकिन नामकरण लेंगे राष्ट्रपति से, और राष्ट्रपति कहाँ का? अमेरिका का, और उसके जैसी शक्तियां लेंगे, उसके जैसी कार्य करने की प्रक्रिया लेंगे, शक्तियां लेंगे। राष्ट्रपति पर महाभियोग भी अगर हम लेंगे इकसठ के द्वारा तो वो भी हम यूएसए से लेंगे। तो नाम केवल, पद केवल लीजिए वहां से, क्यों? क्योंकि वहां भी राष्ट्राध्यक्ष ठीक है और हमारे यहाँ भी ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ प्रमुख होना चाहिए कौन? प्रधानमंत्री, और वहाँ प्रमुख होना चाहिए संसद। तो हम संसदीय शासन प्रणाली वाले लोग हैं, दोहरी शासन लेकर चलेंगे, एकल नहीं। कोई एक होगा वो तानाशाह हो जाएगा, तो हमें नहीं चाहिए। तो कहता भारत का एक राष्ट्रपति होगा, ऐसा राष्ट्रपति राष्ट्राध्यक्ष होगा, ऐसा राष्ट्रपति देश का प्रथम नागरिक होगा, ऐसा राष्ट्रपति संवैधानिक प्रमुख होगा। ये संविधान का गार्जियन होगा, ये वास्तविक शासक नहीं होगा, ये औपचारिक शासक होगा। कार्यपालिकी शक्तियों का प्रमुख होगा, लेकिन इसका प्रयोग ये बिना मंत्री परिषद के सलाह के नहीं कर सकता। तिरपन कहता है कि मैं पहले आपको बता दूं कि मैं दो खंड में हूं। तिरपन खंड एक कहता संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियां, संघ की समस्त कार्यपालिकीय शक्तियां राष्ट्रपति में समाहित होंगी।
संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियां राष्ट्रपति में समाहित होंगी और राष्ट्रपति इसका प्रयोग खुद ना करके अपने अधीनस्थ अधिकारी अर्थात मंत्री परिषद के माध्यम से करेगा। मैंने अभी अभी एक क्वेश्चन में आपको बताया था कि जब जब तिरपन पढ़ेंगे अनुच्छेद चौहत्तर पढ़ेंगे। दूसरा कहता है राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च समादेशक होगा। युद्ध संधि सब इसी के नाम से होंगे। तीनों सेनाओं का सर्वोच्च समादेशक होगा। ये तो था भारत का राष्ट्रपति। बावन तिरपन, अब आ जाइए अनुच्छेद चौवन। अनुच्छेद चौवन कहता है भैया ऐसे राष्ट्रपति जिसके बारे में मैंने आपको बावन और तिरपन में बताया है, ऐसे राष्ट्रपति के निर्वाचन और उपराष्ट्रपति, भले ही बाद में हम प्रैक्टिस करेंगे लेकिन यहाँ जाने रहेंगे तो दिक्कत नहीं होगी। राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति का निर्वाचन जब जब होगा तब तब एक निर्वाचक मंडल बनेगा। बिना निर्वाचक मंडल के भारत के राष्ट्रपति या, या उपराष्ट्रपति का निर्वाचन नहीं हो सकता। सवाल ये, जैसे बिना संविधान सभा के भारत के संविधान का निर्माण नहीं हो सकता, उसी प्रकार बिना निर्वाचक मंडल के भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन नहीं हो सकता। ऐसे निर्वाचक मंडल में कौन भाग लेते हैं? तो बताया गया कि संसद के दोनों सदनों, लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, संसद के दोनों सदनों लोकसभा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। फिर कहता है दूसरा कौन भाग लेगा? सभी राज्यों के, सभी राज्यों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेंगे। सभी राज्यों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेंगे। तीसरा कहता है सत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन में दिल्ली पुडुचेरी भाग लेंगे। दिल्ली पुडुचेरी भाग लेंगे।
क्यों? क्योंकि दिल्ली पुडुचेरी ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जिनके यहाँ विधानसभा है, और विधानसभा भी कौन सी? दिल्ली पुडुचेरी की निर्वाचित विधानसभा के सदस्य। दिल्ली पुडुचेरी के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेंगे। इसका मतलब किसी भी प्रकार से राष्ट्रपति के निर्वाचन के निर्वाचक गण में मनोनीत सदस्य शामिल नहीं होते। अभी अभी रिसेंटली जम्मू और कश्मीर पुनर्गठन अधिनियम 2019 आया था, 31 अक्टूबर 2019 से प्रभावित हुआ था। इसके लिए कहा गया कि भले ही जम्मू कश्मीर का विभाजन करके एक लद्दाख और एक जम्मू कश्मीर दो केंद्र शासित प्रदेश बना दिए गए। जम्मू कश्मीर ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जहां विधानसभा है, लद्दाख में नहीं है, लेकिन अभी उसको इस निर्वाचक मंडल का सदस्य नहीं बनाया गया है। आगामी समय में जब बना दिया जाएगा तब यहाँ आ जाएगा, अभी नहीं है। अभी वर्तमान में आज तक की डेट में अगर मैं बात करूं तो भारत के राष्ट्रपति का निर्वाचन जब जब होगा एक निर्वाचक मंडल द्वारा होगा, जिसमें संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और दिल्ली पुडुचेरी जो कि सत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा शामिल हुआ है, इनके विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे। ये क्या था? ये राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल था। अब सोचिए क्या कह रहा है, लोकसभा के चुने हुए सदस्य। अब ध्यान से समझिएगा और मुझे आंसर दीजिएगा। लोकसभा के चुने हुए, इसका मतलब, इसका मतलब मनोनीत की बात नहीं कर रहा है, निर्वाचन की बात कर रहा है। मनोनीत की बात नहीं कर रहा है, निर्वाचन की बात कर रहा है। दूसरा, राज्यसभा के चुने हुए सदस्य नहीं, राज्य विधानसभाओं के चुने हुए सदस्य बिल्कुल सही है, राज्यसभा के नहीं बात की मैंने, राज्य विधानसभाओं के चुने हुए सदस्य, ठीक है। अब देखिए कह क्या रहे हैं हम, राज्यसभा के चुने हुए सदस्य, लोकसभा के चुने हुए सदस्य अर्थात पार्लियामेंट, संसद, इनके दोनों के मनोनीत नहीं हो, चुने हुए हो, राज्य विधानसभाओं के चुने हुए। क्या राज्य विधान परिषद के सदस्य शामिल होंगे? राज्य विधान परिषद के सदस्य हमने अभी अभी बताया केवल विधानसभा शामिल है, वो भी निर्वाचित शामिल है, मनोनीत शामिल नहीं है। इसलिए एक, दो और तीन सही है, क्योंकि राज्यसभा के चुने हुए सदस्य हैं। मैंने बाद में इसको क्यों लगाया, अब समझिए, दोनों लोअर हाउस हैं, मैंने आपके क्लियर के लिए किया। दोनों राज्य के लोअर हाउस है, एक संघ का लोअर हाउस है, विधानसभा राज्य का लोअर हाउस है। इसलिए जब जब दिमाग लगाइएगा तो बस सिंपल सा लॉजिक ले लीजिएगा, दोनों लोअर हाउस के निर्वाचित सदस्य, मनोनीत नहीं। फिर अपर हाउस के चुने हुए सदस्य। राज्य विधान परिषद जो अपर हाउस है राज्य राज्य की, उसके सदस्य किसी भी कीमत पर शामिल नहीं होंगे, उसके सदस्य किसी भी कीमत पर शामिल नहीं होंगे। राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल के सदस्य होते हैं। वहां पूछा था क्या? चुनाव मंडल के सदस्य होते हैं। मैंने जानबूझ के क्वेश्चन का पैटर्न केवल बदला है, केवल और बदला है। ये देखिए दिल्ली और पुडुचेरी नहीं है, यहाँ यहाँ दिल्ली पुडुचेरी नहीं है, यहाँ दिल्ली पुडुचेरी है। क्वेश्चन केवल ऐसे घुमाया था इसलिए मैंने इसको लिया है, ताकि आपके पास किसी भी पैटर्न से अगर क्वेश्चन बन के आता है तो आप तैयार रहें कि कहने का उसका आशय क्या है, कहने का मतलब क्या है। राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य होते हैं, कौन होंगे? संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, अभी पढ़ा। राज्य विधान मंडल के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, अब याद कर लीजिए कि मैम ने विधानसभा बताया था, मैम ने विधानसभा बताया था, मैम ने विधान परिषद का जिक्र ही नहीं किया था, जिक्र ही नहीं किया था, इसका मतलब दोनों की बात नहीं हो सकती। सभी राज्यों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य बिल्कुल सही है। प्रत्येक राज्यों के विधानसभाओं का मैंने बताया था। दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य सत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बानवे द्वारा सही है। एक तीन चार मान लिया जाए, एक तीन चार मान लिया जाए तो इसको इसी प्रकार सॉल्व करेंगे। जब जब सॉल्व करेंगे एक्सप्लेन खुद देखेंगे, सॉल्व करेंगे। बस इसको याद रखिएगा, जब जब पूछा जाए कि क्या राष्ट्रपति का निर्वाचन या उपराष्ट्रपति का निर्वाचन बिना निर्वाचक मंडल के द्वारा होता है, कहेंगे नहीं, निर्वाचक मंडल से ही होगा। कौन अनुच्छेद बताता है? तो आप कहेंगे अनुच्छेद चौवन बताता है। कहता क्या है अनुच्छेद चौवन? कहता है संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे। प्रत्येक राज्य विधानसभा के, प्रत्येक राज्य के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे। राज्य विधान परिषद के ना तो निर्वाचित शामिल होंगे, ना ही मनोनीत शामिल होंगे, और संसद के दोनों सदनों के मनोनीत शामिल नहीं होंगे। दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य शामिल होंगे, इसके अतिरिक्त कोई केंद्र शासित प्रदेश शामिल नहीं होगा। क्या कभी ऐसा हो जाए कि निर्वाचक मंडल में मान लीजिए ये नहीं है, इस समय इनका सत्र समाप्त है, तब भी क्या निर्वाचन होगा? कहा गया भैया भारत सरकार के कार्य इसी राष्ट्रपति के नाम से होते हैं, इसलिए राष्ट्रपति का पद किसी भी स्थिति में खाली नहीं किया जा सकता है। इसलिए निर्वाचक मंडल भले ही अपूर्ण होगा, आधा होगा, फिर भी निर्वाचन को रोका नहीं जाएगा।
भारत के राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा हटाने की प्रक्रिया निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? भारत के राष्ट्रपति को हटाने की प्रक्रिया किस अनुच्छेद में वर्णित है? चलिए इस पर जिक्र करें। अनुच्छेद तिरपन अभी हमने बताया, तिरपन खंड एक और दो दो है। अनुच्छेद तिरपन कहता है संघ की, पहला, संघ की समस्त कार्यपालिकी शक्तियां भारत के राष्ट्रपति में निहित होगी, जिनका प्रयोग वह स्वयं न करके किसके माध्यम से करेगा? मंत्री परिषद, जिसको लिखा गया कि अपने अधीनस्थ अधिकारियों के माध्यम से करेगा। चलिए भैया, दो कहता है ऐसा राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का सर्वोच्च समादेशक होता है, अर्थात युद्ध और संधि पर उसी की पकड़ होती है, उसी के नाम से ये कार्य होता है। इकसठ भारतीय संविधान में अनुच्छेद इकसठ यूएसए के संविधान से लिया गया है। कहता है इकसठ में किसकी बात है? इंपीचमेंट, राष्ट्रपति पर महाभियोग। भारतीय संविधान में केवल और केवल महाभियोग शब्द किसी के लिए यूज होता है? भारत के राष्ट्रपति के लिए यूज होता है। एकमात्र आधार होता है, अगर आप कहेंगे राष्ट्रपति ने घूस लिया, राष्ट्रपति ने बेईमानी की, राष्ट्रपति ने कोई भी कार्य किया, भ्रष्टाचार से लेके सब, तब भी आप महाभियोग नहीं लाएंगे। महाभियोग लाने का एकमात्र आधार क्या है? राष्ट्रपति ने संविधान का अतिक्रमण किया। क्यों? क्योंकि वो गार्जियन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है। जब आप कहेंगे संविधान का अतिक्रमण किया तो यही एकमात्र आधार है जिस आधार पर आप राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग लाएंगे। अनुच्छेद चौहत्तर, संघ की एक मंत्री परिषद होगी जो राष्ट्रपति के कार्यों में सलाह के लिए बनाई जाती है। राष्ट्रपति को उसके कार्यों में सहायता और सलाह देने के लिए मंत्री परिषद होगी। अनुच्छेद तेरह आपको पता है, मूल अधिकारों से असंगत विधियां, राज्य ऐसी विधि नहीं बनाएगा जो मूल अधिकारों से असंगत हो। अगर राज्य कोई ऐसी विधि बनाता है तो ऐसी विधि को राज्य द्वारा, संविधान द्वारा शून्य करार दे दिया जाएगा, पृथककरण कर लिया जाएगा, आच्छादित कर लिया जाएगा। पढ़ाए थे तो कौन सा अनुच्छेद है? इकसठ है। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है। भारत के प्रधानमंत्री द्वारा बिल्कुल नहीं, लोकसभा के द्वारा नहीं, भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा भी नहीं। कहा गया कि भारत का राष्ट्रपति अनुच्छेद छप्पन पदावधि बताता है, कहता है शपथ ग्रहण की तारीख से पद ग्रहण की तारीख से अगले पांच वर्ष तक अपने पद पर बना रहेगा। इसके पूर्व अगर भारत का राष्ट्रपति चाहे तो अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को देकर स्वतः अपने पद से मुक्त हो सकता है। किंतु अगर ऐसा कोई कारण है कि राष्ट्रपति ने त्याग पत्र नहीं दिया और राष्ट्रपति अपने पद पर बना है और भारत के राष्ट्रपति को उसके पद से हटाना है, तो कौन आधार लाए? कहा गया भैया संसद के सदन द्वारा, चाहे लोकसभा चाहे राज्यसभा, संसद का कोई सदन क्या करे, संविधान के अतिक्रमण को आधार बना ले, संविधान के अतिक्रमण को आधार बना ले, अनुच्छेद इकसठ, अनुच्छेद इकसठ का सहारा ले, संसद के किसी भी सदन में ऐसा महाभियोग या राष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव किसी भी सदन में लाया जा सकता है। किंतु शर्त क्या है, जिस सदन में लाया जाना है उस सदन के एक चौथाई सदस्य का हस्ताक्षर अर्थात स्वीकृति ऐसे प्रस्ताव पर मान्य है, लेना पड़ेगा। उस सदन द्वारा जब एक चौथाई सदस्यों का हस्ताक्षर लेने के बाद प्रथम सदन अपने यहाँ उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से, पूरा पॉइंट ही सवाल है, आप ढूंढेंगे सवाल, पूरे पॉइंट सवाल है जितने क्वेश्चन हमने पढ़ा है। और इस पे तो इतना ज्यादा क्वेश्चन बन जाता है ना, इतना ज्यादा क्वेश्चन बन जाता है कि आपको ये पता नहीं चलता कि महाभियोग अकेले सात आठ क्वेश्चन लिए बैठा है। संसद का कोई भी सदन संविधान के अतिक्रमण का आधार लाकर ला सकता है, लेकिन शर्त क्या है, जो सदन लाएगा एक चौथाई सदस्य का स्वीकृत या हस्ताक्षर अनिवार्य है, और इसके अतिरिक्त इसके अतिरिक्त एक चौथाई सदस्य का हस्ताक्षर तो है ही, लेकिन चौदह दिन पूर्व ऐसे प्रस्ताव की सूचना राष्ट्रपति महोदय को देनी होगी। चौदह दिन पूर्व सूचना देकर एक चौथाई सदस्यों से हस्ताक्षर कराकर ऐसा प्रस्ताव संसद के कोई सदन में लाया जा सकता है। जिस भी सदन में लाया गया, पहले सदन से दो तिहाई बहुमत से पारित होकर जब ऐसा प्रस्ताव दूसरे सदन को जाता है तो दूसरा सदन सबसे पहले इसकी जांच बैठाता है। दूसरा सदन तब सबसे पहले इसकी जांच बैठाता है। जांच में राष्ट्रपति या तो स्वयं या अपने प्रतिनिधित्व के माध्यम से, जिसको भी उसने मीडियम बनाया और प्रतिनिधि के माध्यम से उपस्थित होकर अपनी बात रखते हैं, उन्हें बात रखने की छूट होती है। अगर उसके बाद भी जांच समिति ने पाया कि इनके ऊपर जो किया गया महाभियोग प्रस्ताव है सही है, तो दूसरा सदन अपने यहाँ कार्यवाही करेगा, दो तिहाई बहुमत से पारित करेगा उपस्थित और मत देने वाले। जिस तारीख को वहां दूसरे सदन से दो तिहाई बहुमत से पारित हो गया, उसी तारीख से राष्ट्रपति का पद रिक्त मान लिया जाएगा। यही है कि संसद द्वारा राष्ट्रपति को उसके पद से हटाया जा सकता है।
अगर भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में कोई विवाद है तो उस विवाद को सौंपा जा सकता है। कहा गया, मैंने पहले ही बताया है अनुच्छेद चौवन। क्या करिए, राष्ट्रपति का निर्वाचन कराना है, निर्वाचक मंडल बनाइए। निर्वाचक मंडल अगर अपूर्ण है तो भी राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों का निर्वाचन नहीं रुकेगा, होना ही होना है। क्या चलिए ठीक है, करा लीजिए। अब हुआ क्या, एक व्यक्ति ए था और दूसरा व्यक्ति बी था। ए प्रेसिडेंट बना, लेकिन वह जब बना तो लोकसभा का निर्वाच का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता नहीं रख रहा था। उसने एक आधार पे झूठ बोला और बन गया। बी के पास ग्राउंड मिल गया, बी ने इसका केस कर दिया, केस कर दिया। जब भी केस करने गया अपने राज्य में तो राज्य के हाई कोर्ट ने कहा, भैया तुम पता है किसका ले आए हो? राष्ट्राध्यक्ष का लाए हो, देश के प्रमुख का लाए हो, इसलिए मेरे पास मत आओ, तुम सीधे चले जाओ सुप्रीम कोर्ट। क्यों? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के अलावा किसी और कोर्ट की इतनी हिम्मत नहीं है कि वो राष्ट्रपति महोदय की बात देख ले। सुप्रीम कोर्ट ने इसके लिए अनुच्छेद इकहत्तर बनाया है, उसका सहारा लो और सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट चले जाओ। भी गया। सुप्रीम कोर्ट के लिए कहा गया है कि जब राष्ट्रपति के निर्वाचन या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन, अर्थात जब राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित कोई विवाद हो, तब ऐसे विवादों को अनुच्छेद इकहत्तर के माध्यम से भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पास भेजा जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय अंतिम और विनिश्चय और मान्य निर्णय होगा, इसके विरुद्ध अपील कहीं नहीं होगी। समझ में आया? लेकिन जब सर्वोच्च न्यायालय ने आदेश पारित किया और हुआ कि ये गलत है, ये हट जाए, तब तक उपराष्ट्रपति आकर चार्ज लें और छह माह के अंदर निर्वाचन कराया जाए। तब तक ए ने मान लीजिए एक वर्ष छह माह शासन कर लिया था। तो कहा गया, ये बताइए जो ए ने कार्य किया था उस कार्य को भी असंवैधानिक अयोग्य मानेंगे, खत्म करेंगे या केवल ए के पद को? सर्वोच्च न्यायालय ने कहा भैया ए के पद को ही खत्म करो। क्यों? क्योंकि ए राष्ट्रपति है और राष्ट्रपति कोई कार्य स्व विवेक से नहीं करता। वो जब भी कोई कार्य करता है मंत्रिपरिषद संसद की सलाह पर करता है, तो संसद ने सलाह गलत नहीं दिया होगा, कार्य मान्य होगा, कार्य वैध होगा, व्यक्ति अवैध होगा। तो कहा गया ये बताइए जो नई नियुक्ति होगी शेष कार्यकाल के लिए कहे नहीं, भारत के राष्ट्रपति के चाहे मृत्यु के द्वारा पद खत्म हो, चाहे त्यागपत्र के द्वारा, चाहे महाभियोग के द्वारा, चाहे छह माह ही उन्होंने कार्य किया हो, पूरा काल बाकी हो, तो भी जब जब राष्ट्रपति का निर्वाचन होगा पूरे पांच वर्ष के लिए होगा, पूरे कार्यकाल के लिए होगा। इसलिए राष्ट्रपति अपने पद पर पद ग्रहण की तारीख से पांच वर्ष तक बना रहता है। तो सवाल जब जब पूछा जाए भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन में कोई विवाद है तो ऐसे विवाद की स्थिति को कौन देखेगा? भारत का सर्वोच्च न्यायालय देखा, देखेगा, अनुच्छेद इकहत्तर के माध्यम से देखेगा और ऐसा जो भी निर्णय सर्वोच्च न्यायालय ने दिया होगा वही अंतिम विनिश्चय और मान्य नियम होगा। भारतीय राष्ट्रपति के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उसे भारत का जन्मा नागरिक होना चाहिए, उसे 35 वर्ष की आयु पूरी कर लेनी चाहिए, उसे संसद का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता रखनी चाहिए। अनुच्छेद क्या होगा? क्वेश्चन 16 का आंसर क्या होगा? अब इस पर देखेंगे। अनुच्छेद, कुछ अनुच्छेद याद कर लीजिएगा। बावन राष्ट्रपति की बात करता है, तिरपन उसकी स्थिति की बात करता है, चौवन निर्वाचक मंडल की बात करता है, पचपन निर्वाचन के तरीके की बात करता है, छप्पन पदावधि की बात करता है, सत्तावन पुनर्नियुक्ति की बात करता है, अट्ठावन उसकी योग्यता की बात करता है। किसकी बात करता है? योग्यता की। क्या कहता है? कोई भी व्यक्ति भारत का राष्ट्रपति बन जाएगा, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, जन्मे से कोई मतलब नहीं है। ये यूएसए का प्रावधान है। भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए या संसद के किसी भी पद को पाने के लिए कहीं भारत में जन्मा नागरिक शब्द नहीं है, वह भारत का नागरिक हो यही शब्द है। तो पहला होगा नहीं, क्योंकि जन्म से नागरिक होगा तभी राष्ट्रपति बनेगा। ये यूएसए की प्रक्रिया है, भारत ने इसको नहीं कहा। भारत ने कहा मेरे यहाँ सिंपल बात है भाई, नागरिकता जिसने ले ली, नागरिक जो हो गया, हम लोकतांत्रिक देश है, उसको अधिकार है कि वो किसी भी पद पर खड़े हो या किसी भी खड़े हुए व्यक्ति को अपनी स्वेच्छा से मत दे सके। तो जन्मा शब्द नहीं होना चाहिए। उसे 35 वर्ष की उम्र पूरी कर लेनी चाहिए, बिल्कुल सही है। उसे संसद का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता गलत, उसे लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए, उसे लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए। इसका मतलब क्या सही है? दो सही है। क्वेश्चन 16 का क्या सही होगा? केवल दो सही होगा। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राष्ट्रपति के पद के लिए पुनः निर्वाचन की योग्यताएं निर्धारित करता है? बस मैंने अभी अभी बताया है, इस बात को दिमाग में बैठा लीजिएगा। अब समझिए, बावन भारत का एक राष्ट्रपति होगा, अभी पढ़ाए थे। चौवन राष्ट्रपति का निर्वाचक मंडल होगा, अभी पढ़ाए थे। पचपन निर्वाचन की रीति, एकल संक्रमणी, अनुपातिक प्रतिनिधित्व, अप्रत्यक्ष रीति से क्या किया जाएगा, इनका निर्वाचन होगा।
अनुच्छेद सत्तावन, भारत में राष्ट्रपति के पद के लिए कितनी बार पुनर्नियुक्ति की जा सकती है, पुनः नियुक्त होने का पात्र होगा, ये संविधान में कहीं नहीं लिखा है। इस मामले में संविधान मौन है, इसलिए भारत के संविधान ने परंपराओं का सहारा लिया। देखा, अमेरिका में भी दो बार के बाद कोई भी राष्ट्रपति आता नहीं है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भी जो हमारे सम्मानित सदस्य हैं, उन्होंने दो बार की अध्यक्षता और दो बार राष्ट्रपति का पद लिया, उसके बाद नहीं लिया। इसी परंपरा को ध्यान में रखते हुए भारत ने भी एक नियम बना लिया कि दो बार से ज्यादा के लिए कोई राष्ट्रपति नहीं चुना जाएगा, लेकिन पुनः निर्वाचन की योग्यता अनुच्छेद सत्तावन देता है। पुनः निर्वाचन, कोई कितनी बार भी नियुक्त हो जाए, ऐसा कुछ निर्वाचित हो जाए, ऐसा कोई प्रक्रिया भारत के संविधान में लिखा नहीं है कि कोई लिमिटेशन बताता। भारत के राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करके देते हैं? भारत का राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसको संबोधित करके देता है? अनुच्छेद छप्पन कहता है, भारत का राष्ट्रपति जो भी होगा उसका कार्यकाल कितना होगा, पद ग्रहण की तारीख से अगले पांच वर्ष तक के लिए ऐसा भारत का राष्ट्रपति अपने पद पर बना रहेगा। पद ग्रहण के बाद भी वह तब तक अपने पद पर बना रहेगा जब तक उसका उत्तराधिकारी ना आ जाए, और जैसे उत्तराधिकारी आता है वैसे वो चला जाता है। किंतु पद ग्रहण के पूर्व भी भारत का राष्ट्रपति हट सकता है अगर आकस्मिक निधन हो जाए, महाभियोग आ जाए, या भारत का राष्ट्रपति स्वेच्छा से उपराष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देकर अपने पद से हट जाए। लोकसभा स्पीकर डिप्टी स्पीकर को, डिप्टी स्पीकर लोकसभा स्पीकर को अपना त्याग पत्र देते हैं। उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति को, राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को अपना त्याग पत्र देते हैं। प्रधानमंत्री जब जब अपना त्याग पत्र देता है पूरी मंत्रिपरिषद खत्म हो जाती है। इसी के लिए तो लॉर्ड मिंटो बोलता है कि ये एक साथ तैरते हैं, एक साथ डूबते हैं। और प्रधानमंत्री के लिए कहता है ये अपने दल का निर्माता भी होता है और विध्वंस करता भी होता है, अर्थात वही बनाता और वही बिगाड़ता भी है। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश एक सौ चौबीस चार की प्रक्रिया अभी अभी पढ़े थे। भारत के राष्ट्रपति की महाभियोग की प्रक्रिया है। भारत के राष्ट्रपति की महाभियोग की प्रक्रिया है। प्रक्रिया पूरा नहीं बताएंगे क्योंकि अभी अभी हमने पढ़ा है अनुच्छेद इकसठ, अभी अभी पढ़ा, पूरा बताया। किसी भी सदन में चौदह दिन पूर्व सूचना देकर एक चौ-, एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर से दो तिहाई बहुमत से पारित हो जाएगा।
इसको क्या कहते हैं? अर्ध न्यायिक प्रक्रिया। क्यों? क्योंकि जब एक सदन जांच कर, एक सदन अपने यहाँ से चौदह दिन पहले सूचना देकर एक चौथाई सदस्यों के हस्ताक्षर के बाद अपने सदन में ऐसा प्रस्ताव लाता है, उस प्रस्ताव पर विचार विमर्श करता है, दो तिहाई सदन से पारित करके दूसरे सदन को देता है, तब दूसरा सदन क्या करता है? एक जांच समिति बैठाता है जिसमें न्यायिक अधिकारी भी शामिल होते हैं। तो वहां पहला सदन विधायी प्रक्रिया थी और दूसरे सदन में कहीं ना कहीं न्यायिक प्रक्रिया आई, इसलिए ये अर्ध न्यायिक प्रक्रिया कहलाता है। राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए। राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए, अभी अभी हमने पढ़ा था। कहता है कि जब भैया अनुच्छेद छप्पन पद ग्रहण की तारीख से राष्ट्रपति पांच वर्ष तक बना रहेगा, किंतु अचानक मृत्यु हो जाए, त्याग पत्र दे दे, महाभियोग आ जाए, अगर ऐसी प्रक्रिया बनती है तो सबसे पहले उपराष्ट्रपति तुरंत आकर क्या करता है, राष्ट्रपति का चार्ज लेता है और किसी भी कीमत पे उपराष्ट्रपति छह माह से ज्यादा कार्य नहीं करेगा, ऐसा कहीं लिखा नहीं है। छह माह से ज्यादा कार्य नहीं करेगा ये हम बोल रहे हैं। इसलिए राष्ट्रपति के पद की जो रिक्ति है अनिवार्य है, अनिवार्य है कि वह किसी भी आधार पे छह माह में क्या हो जानी चाहिए, भर ली जानी चाहिए। सवाल पूछा जाएगा राष्ट्रपति का रिक्त स्थान भर लिया जाना चाहिए, तो आप याद रखिएगा छह माह में। सवाल इसी को घुमा देगा, यदि मृत्यु, त्याग पत्र अथवा हटाए जाने की स्थिति में भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए तो उस पद का कार्यभार कौन संभालेगा, या पूछ ले कि उस पद को कितने समय में भर लिया जाए तो भी छह माह होगा, किसी भी परिस्थिति में जाएगा तो भी छह माह होगा। तो कहा गया तत्काल क्या होता है, जब राष्ट्रपति नहीं होता तो राष्ट्रपति का पद रिक्त नहीं हो सकता, क्योंकि संवैधानिक प्रमुख है, भारत सरकार का कार्य इन्हीं के नाम से होता है, इस पद को रिक्त नहीं रखा जा सकता। तो कहते हैं कि जैसे राष्ट्रपति के साथ ये घटना घटती है वैसे ही उपराष्ट्रपति दूसरे क्रम पर आ जाता है, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में ये कार्य करता है। कि मान लीजिए उपराष्ट्रपति भी नहीं है तब, तो कहे तब सबसे पहले तीसरे पे आएगा सीजेआई, सुप्रीम कोर्ट का मुख्य न्यायाधीश, कहे वो भी नहीं है, कहे चौथा ले आइए सर्वोच्च न्यायालय का कोई भी वरिष्ठतम न्यायाधीश, जो कॉलेजियम में चार सदस्य बैठे होते हैं, जो बैठे होते हैं उनमें से किसी को उठाइए जो उच्चतम न्यायाधीश के पद को प्राप्त करने के योग्य है, सीजेआई बनने के योग्य है, उन्हीं में से किसी को दीजिए। ये चार श्रेणियां बना दी गई हैं, पहले पे राष्ट्रपति है, बाद में तीन श्रेणियां, ताकि ये पद रिक्त ना हो, क्योंकि ये पद अगर रिक्त हो गया तो भारत सरकार का काम रुक जाएगा। क्या होगा? भारत सरकार का कार्य रुक जाएगा।
यदि भारत के राष्ट्रपति का पद रिक्त हो जाए और कोई उपराष्ट्रपति भी ना हो, तब निम्न में से कौन कार्यवाहक राष्ट्रपति होगा? अभी अभी हमने पढ़ा था। सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश, जिसे आप कहते हैं सीजेआई, जिसे आप कहते हैं सीजेआई। ये खंड इतने इंपॉर्टेंट है, इतने इंपॉर्टेंट, मैंने कहा ना भाग पांच से इतने क्वेश्चन मिलेंगे आपको, इतने क्वेश्चन मिलेंगे कि आपको लगेगा वास्तव में बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी भाग पांच खत्म भी नहीं हुआ है, ना खत्म हो पाएगा। मंत्रिपरिषद है, प्रधानमंत्री है, लोकसभा, राज्यसभा, सब पढ़िए, सब पढ़िए और सबको पढ़ाएंगे, सबका रिवीजन कराएंगे, तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे। Thank you so much, thank you all.